आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके YouTube channel jogi sir ki pathshala में। आज इस वीडियो में हम 10वीं कक्षा के गणित विषय के Chapter 3 की EXERCISE 3.5 के चौथे सवाल के चौथे पार्ट को हल करने जा रहे हैं। पहले प्रश्न को अच्छे से समझना जरूरी है। प्रश्न क्या कहता है, एक राजमार्ग पर, एक हाईवे पर दो स्थान ए और बी 100 किलोमीटर की दूरी पर हैं। हम ये मान लेते हैं ये ए है, ये बी है, और इनके बीच में दूरी कितनी है, 100 किलोमीटर। एक कार ए से, एक कार ए से तथा दूसरी कार बी से एक ही समय पर चलना प्रारंभ करती हैं। यदि ये कारें भिन्न-भिन्न चालों से चलें, ये अलग से वो अलग से, एक ही दिशा में चलती हैं। यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, ये इधर चल गया, ये इधर चल गया। नहीं, एक ही दिशा में मतलब मान लो अगर ये इधर जा रही है, मैं इधर <coughs> पूर्व मान लेता हूँ, अगर ये पूर्व में जाएगी तो ये भी पूर्व में जाएगी, ये होता है एक ही दिशा में। तो वे कितने घंटे पश्चात मिलती हैं, 5 घंटे पश्चात। और यदि वे विपरीत दिशा में चलती, विपरीत दिशा में ए इधर, ए पूर्व में तो बी पश्चिम में, ये होता है विपरीत दिशा में, तो वे एक घंटे पश्चात मिलती हैं। दोनों कारों की चाल ज्ञात कीजिए। बार बार मैं इस बात पे क्यों जोर देता हूं कि प्रश्न को आपको पढ़ना आना चाहिए। जिस बच्चे को गणित पढ़ना आ गया, गणित में मार नहीं खा सकता, वो आसानी होता है। ठीक है, अब करते हैं क्या निकालना हमने दोनों कारों की चाल। माना पहली कार की चाल मैंने x किलोमीटर पर आवर, इसका मतलब क्या होता है कि एक घंटे में एक, अ, x किलोमीटर जा रहे हैं, x किलोमीटर प्रति घंटा। माना दूसरी कार की चाल मैंने क्या मान लिया, y किलोमीटर पर आवर, दूसरी कार की चाल y किलोमीटर पर आवर। अब देखिए प्रश्नानुसार, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, पहली कंडीशन में कहते हैं अगर वो एक ही दिशा में चलती हैं, एक ही दिशा में कितने घंटे बाद मिलती हैं, 5 घंटे में। अब मान लो हम ये मान लेते हैं कि ए वाली जो है वो तेज चलती है, मिलेगी, ये भी इधर जा रही है वो भी इधर जा रही है, ये 5 घंटे में यहाँ तक पहुँच जाती है। एक घंटे में एक्स है तो 5 घंटे में ये कितनी दूरी तय कर लेगी, पाँच एक्स। एक घंटे में एक्स, 5 घंटे में पाँच एक्स। ये जो बी से जो चली थी वो यहाँ से लेके यहाँ तक चलती है, ये भी 5 घंटे चलती है। एक घंटे में वाई, तो ये दूरी कितनी होगी, पाँच वाई।
ठीक है, यहाँ पे जाके मिल जाती हैं वो दोनों इस पॉइंट पे, इसने पाँच एक्स इसने पाँच वाई। अगर हम इस पाँच एक्स में से ये पूरी में से ये बी वाली डिस्टेंस घटा दें तो ये कितनी बचेगी, सौ बचेगी। फिर समझे, पाँच एक्स में से पाँच वाई घटा दें, इधर वाली बचेगी जो क्या है, सौ किलोमीटर। तो अकॉर्डिंग प्रश्नानुसार पाँच एक्स माइनस पाँच वाई किसके बराबर, सौ के। ये मेरी पहली इक्वेशन बन गई। ठीक है, अब हम दूसरी कंडीशन पे चलते हैं। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कहता है, जब वो विपरीत दिशा में चलती है, विपरीत दिशा में, यहां से देखिए ये ए से इधर जा रही है और ये मैं इधर एक और बना लेता हूं, यहां से ए से बी, ये इधर जा रही है, ये इधर आ रही है, तो कहीं ना कहीं पे बीच में मिलेंगी। मान लेते हैं ये यहाँ पे मिलेगी, तो एक घंटे के बाद ही कह रहे हैं, एक घंटे बाद ये यहाँ से एक घंटे में, एक घंटे में तो कितनी चली है, एक्स किलोमीटर चली, ये एक घंटे में कितनी चलेगी, वाई, तो एक्स प्लस वाई दोनों टोटल डिस्टेंस किसके बराबर हुई, सौ के बराबर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, x plus y is equal to हमारे पास कितना हो गया, हंड्रेड। ये हमारे पास सेकेंड इक्वेशन हो गई। ठीक है, तो अब हम इनको विलोपन विधि से कर लीजिए, जिस मर्जी से कर लीजिए, आपको आसान लगता है। मान लीजिए हम पहली इक्वेशन को ऐसे कैसे लिख लेते हैं, पाँच एक्स माइनस का पाँच वाई बराबर है सौ हो गया। मैं दूसरी इक्वेशन को पाँच से गुणा कर देता हूँ, दूसरी इक्वेशन गुणा में पाँच, तो क्या हो जाएगा, पाँच एक्स प्लस का पाँच वाई और पाँच से गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा, पाँच सौ हो गया। अब ये भी बराबर ये भी बराबर है, आपकी मर्जी है, घटा लीजिए या जोड़ लीजिए। जोड़ने पर कर देते हैं हम, जोड़ने पर साइन चेंज नहीं होंगे, पाँच एक्स पाँच एक्स कितना हो जाएगा, दस एक्स, ये माइनस का ये प्लस का कट जाएंगे, सौ प्लस पाँच सौ कितना हो गया, छः सौ हो गया। अब एक्स की वैल्यू दस डिवाइड करोगे तो कितना आ गया, साठ हो गया, एक्स की वैल्यू साठ आ गई। ये मान इसमें रख दीजिए या विलोपन से फिर ऐसे कर दीजिए, एक्स का मान मैं एक्स का मान दो में रखने पर, दो में रखने पर एक्स का मान रखेंगे साठ प्लस वाई बराबर है सौ, वाई बराबर ये इधर जाके घट जाएगा, कितना रह गया, चालीस। दोनों वैल्यू आ गई, मतलब पहली कार की चाल, पहली कार की चाल एक्स थी मतलब साठ किलोमीटर पर आवर, दूसरी कार की चाल कितनी है, ये कितनी आई थी हमारे पास, वाई का मान चालीस था, तो ये हो गया चालीस किलोमीटर पर आवर। एक बार चेक भी कर लें, अगर ये पाँच घंटे में मिलती है, पाँच घंटे में साठ वाली जो स्पीड है साठ गुणा में पाँच कितने किलोमीटर गया, तीन सौ किलोमीटर। और बी वाली उधर जाएगी वो चालीस के हिसाब से पाँच, चालीस पंजे कितना हो गया दो सौ, तो तीन सौ में से दो सौ घटाओगे कितना हो गया सौ। और दूसरे हिसाब से जब एक दूसरे के विपरीत आती है ये साठ और प्लस चालीस, साठ प्लस चालीस कितने के बराबर होता है, सौ के बराबर। तो इस प्रकार हमने अपने उत्तर को भी सत्यापित कर लिया। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम अगले प्रश्न के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।